किसान अंदूलन के बाद आप राकेश टिकैट नए अंदूलन की कर रहे हैं तैयारी राकेश टिकैट ने पंच्वायत आस तक लखनो के मंच पर ये बात की कि अगला अंदोलन इस बात पर होगा कि प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री किसी पार्टी के लिए काम ना करें बता दे कि राकेश टिकैट लगातार ये आवाज उठा रहे हैं प्रधान मंत्री देश के होते हैं सब के होते हैं कैसे ही मुख्य मंत्री भी सब के होते हैं वो किसी पार्टी के नहीं होते हैं इसलिए किसी भी प्रदान मंत्री या मुख्य मंत्री को किसी एक पार्टी के लिए काम नहीं करना चाहिए यूपी विधान सवा चुनाप के जुड़े सवालों पर राकेस टिकैप ने कहा है कि राजनेतिक दलों को वोट चाहिए होता है सबको वोट की तलाश है हम पार्टियों पर निगार रख रहे हैं कि कौन क्या कर रहा है क्या घोशनार ला रहा है इस बीच जब उन्होंने सत्ताधारी बीजेपी के खिलाफ आवाज उठाने का सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हमारा मामला किसी पार्टी से नहीं है हमारा विरोध सरकार से है कि किसी भी सरकार की गलत पॉलिसी आईगी तो हम उसका विरोध करेंगे राकेश टिक्यात ने कहा है कि एक पार्टी के लिए कोई भी प्रधानस्वन्तरी या मुख्यमंतरी काम नहीं करेगा, आने वाले आंदोलन यहीं होगे ये एक नई बहस देश में शुरू होईगी कोई भी मुख्यमंतरी किसी एक पार्टी के बैनरपन ना ज्वाए ये शुरू कराएंगे हम चुनाव होने दीजिए अब इसी पर आंदोलन होगा प्रदान मंत्री और मुख्य मंत्री सब के होते हैं उनके मंच पर एक पार्टी का जंडा नहीं होगा बलकि रास्टर धज्जु होना चाहिए